एक बहुत विचारो उत्तेजक व्याख्यान और पिछले सत्र में हुआ था हम लोगों की परंपरा है चार वजे के समय से इस ज्ञान यग्यों को प्रारंब किया जाता है और प्रारंबिक कारवाही जो है वो लगबद चार वच के आठ मिनिट पर प्रारंब होती है कारेकरम का प्रकार इस प्रकार रहता है कि शुरवाती दोर में चार बच के पांच मिनिट तक सभी पार्टिसिपेंट्स के जुड़ने का समय रहता है सीहोर की चाइड लाइन भी जुड़ चुकी है स्वागत है और उसके उपरांत जो परिचे होता है वक्ता का वो परिचे और संगठन की भूमी का इस परकार के दो विशे रखे जाते हैं पश्चात मुख्य वक्ता का विशे होता है जो लगभग 35 से 40 मिनिट का समय रहता है उसमें भी अपने विशे का परवर्थन करते हैं उसके परश्चात अध्यक्सियोद बोधन आध्यक्सियोद बोधन के परश्चात आभार पदर्शन और अंत में इस पूरे सत्र को ओपन किया जाता है यनि कि यह कारेकरम मुख्त होता है और इस मुक्त कारेकरम में इस विशय को लेकर के जो आज परजी प्रतिपागित किया गया है उस विशय को लेकर के प्रश्ण भी पूछे जा सकते हैं और सुझाओ भी रखे जा सकते हैं क्योंकि इस वेबिनार में सम्मिलित होने वाले सभी लोग बाल कल्यान समीती के माननीय अध्यक्ष, माननीय सदस्य, किशोर जयाए बोड के माननीय सदस्य गण, विशेश किशोर पुलिस सिकाई से सम्मंदेत पुलिस अधिकारी गण, तथा बच्चों के शेतर में मेरंतर काम करने वाली संस्ता, चाइड लाइन के कॉल्डिनेटर्स एवं सदस्य होते हैं, बाल कल्यान समीती, किशोर जयाए बोड, विशेश किशोर पुलिस सिकाई, और चाइड लाइन की ये सेयुक्त ज्यान मंथन की परंपरा, गत 30 सप्तहा से लगातार चलती आई है, और वे सारे विशे जो बच्चों के सर्वोत्तम हिच से जुड़े हैं, उन्हीं पर चर्चा होती है, लगबग पिछले 30 सप्तहा में, बाल विख्षा प्रती, बालकों की तसकरी, बालकों के संबंद में, जो नशे से संबंदित विशे हैं, उनकी मानसिक समस्याएं, उप्चार आत्मक विधियां, बाल विभा के कई सारे इशू चर्चा किये जा चुके हैं, और जैसा कि हम लोग सभी जानते हैं, कि वैधानिक दर्ष्टी से, प्रशाशनिक दर्ष्टी से, स्वास्त की दर्ष्टी से, शिक्षा की दर्ष्टी से, सब प्रकार से बच्चों के संबंद में, च Child Conservation Foundation भारत की ओर से किया जा रहा है और आज हम घूनकर के आ गए हैं बच्चों के समाज शास्त्री एध्यन की ओर हम जानते हैं जितनी जिम्मेदारी स्टेट की है जितनी जिम्मेदारी राज जी की है जितनी जिम्मेदारी न्याय पाली का और हमारे परशाशन की है उतनी ही ज जर्चा करने के बाद में यह ध्यान में आता है कि जहां समाज शास्त्र प्रार्णब होता है वहीं से परिवार और व्यक्तित्व इन दोनों का गठन होता है मैं मुझसे बड़ा मेरा परिवार मेरे परिवार से बड़ा मेरा समाज और समाज ऐसा समाज हो जहां पर सुसभ् और स्वस्त सुनस्कुर्टी का पालन करने वाले युवा और बालक वो निरंतर विद्यमान रहे और इसी विशय को आज हम लोगों के मद्य प्रतिबादित करने के लिए एक मुर्धन्य विद्वान उपस्तित हैं जिनकी आयू तो कम है लेकिन कुछ लोग आयू कम होते वे भ ग्यानवरद्ध होते हैं और ऐसे ही ग्यानवरद्ध हम लोगों के बीच में है श्री मोहिट जी पान्चाल मोहिट जी के शेट्षणिक जो रिकॉर्ड है उससे मैं आपको परिचे कराता हूं आप MSW याने सनातकोत्तर हैं समाजकारिय और समाजशास्त दो विशियों में इसी के साथ आपने MFIL भी किया है और आप उन गिने चुने विद्वानों में से हैं जिन्होंने समाजकारिय विशे में नेट क्वालिफाइड किया है और जैसा कि हम सभी का स्वभाग्य है आपका विशे पीचेडी का जो है वो बालकों के आपके अदूराक के कारणी ही है और आपने विशे लिया है उपेक्षित बालकों का समाजशास्त दियान उज्जे एन जिले के विशेश परिपेक्ष मे और मुझे पता है ये विशे लेने के पीचे कहानी क्या रही है मैंने 2016 में एक ऐसा युवा देखा था जो समाजशकारे की पढ़ाई कर रहा था और बहुत कुछ जान लेना चाहता था समाजशत के ग़मी भरे वो दिन जब आम तोर पर सभी लोग समाजश्त के आनंद लेना चाहते थे तब एक यूवा उस समय में मैं किशोर न्याय बोड का सदस्य हुआ करता था तो एक बालक को लेकर के और किशोर न्याय बोड में पस्तूत हुआ और ना वो पुलीस है ना ना वो प्रशाशन है, ना वो कोई ऐसा वेक्ति है जिसे इस संबंध में काड़वाई या गतिविजी का सीधा सीधा कोई ग्यान हो, पर इतना पता था कि मुझे इस बच्चे को किसी अच्छी एजनसी तक ले जाना है, बच्ची भी बहुत कष्ट प्राप्त की भी थी, समय साथ में बने रहे, उसी समय आमधी तुफान और भर्शा सब कुछ आई थी, लेकिन मुझे पांचाल जी अटल थे, और जब तक बच्ची को उसके घर ना पहुंचा दिया गया, तब तक उसके साथ में लगे रहे, और शायद मुझे लगता है वही भूमी का तयार कि बालकों के शेतर में काम करना है और अपना उच्चे शिक्षा और अपने अध्यता के शेतर में ही प्रारम करना है, ऐसे मुझे पांचाल आज बच्चा की रूप में उन सभी को प्राप्त हुए हैं, तो मैं निविदन करता हूँ श्री मुझे से, उपेक्षित बच्चे या सरक पर रहने वाले बच्चे या श्रेमीकों के बच्चे, जिनके उपर आपका अध्यन कार है, आप उन सभी बच्चों के संबंद में हम सभी का मार्ग द्रशन करेंगे, मैं श्री मोहिच जी को आमंतरित करता हूँ, धन्यवाद. जी, बहुत-बहुत धन्यवाद आधरनी भाई साब, सियास्त 2016 की जो यादे आपने मेरे सामने बिल्कुल ताजा कर दिये, उसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद भाई साब, आज के इस कारिक्रम के विशाई के बारे में मैं आप से चर्चा करना चाहता हूँ, कि हमारा आज का विशाई है, problem, causes and suggestion related to street children, इस विशाई को लेने के पीछे मेरा मतलब यही था कि जो इतनी सारी संस्ताय है, इतनी सारी अधिनियम है, और इसकी बावजूद भी बालक आज street children क्यों है, या उपिक्षित क्यों है, इस क्रम में मैं आपके सामने एक screen share करने ही जा रहा सकूँ, उससर पहले में Child Conservation Foundation के सचीव, एवं इस webinar की coordinator, श्री क्रपा संकर 24 सरका रधेश से धनिवाद यापित करता हूं, एवं इस webinar के संचालक, हमारे परमसदी उजिन बालकल्यान समीती के जीलाध्यक्ष आधरनी लोकें सर्माजी को धनिवाद यापित करता हूं, तो करता हूं, भी है। कि आप सभी को मेरी स्क्रीन दिखाए दे रही है कि आप से दिख रहे हैं जी धन्यवाद आप सभी को आदेश हुआ था कि बालकों के इस सजीता हुद्दे पर मुझे अपनी बात रखने का उसर मिला है तो मैंने कुछ लाइने जो बालकों की तरफ से लिखी थी क्योंकि मैंने जब फिल्ड पर जाने की बाद में जो अनुभव किया था बालकों को लेकर तो बालकों की जो पीड़ा है वो मैं इस चंद लाइनों के मात्यम से प्रारम करते हुए अपने विशाई पर आता हूँ बालक हूँ मैं मुझे अभी बालक ही रहने दो छोटा हूँ अभी थोड़ा समय विध्याले में ही रहने दो क्यों वक्त से पहले मुझे जमाने की भीड में धखेलते हो बालक हूँ मैं मुझे अभी बालक ही रहने दो समय अभी है विकास का मेरा यू ना यहत मुझसे छीनो मेरा बड़ा होकर घर परिवाद देश के लिए कुछ करने का सपना है मेरा यू ना यह दिकार मुझसे छीनो मेरा लाड प्यार भावना करूना समवेदना पाने का समय है अभी मेरा यू ना जमाने के लालस में यह बच्पन छीनो मेरा बालक हूँ में मुझे अभी बालक ही रहने दो छोटा हूँ अभी थोड़ा समय जाले में ही रहने दो गर अदि है और Synoon जो हमारा condition पर निर्वर होते हैं चाहिए हुए सड़कों पर रहना हो काम करना या अपने दिन का अधिकान समय सड़क पर विताना हो। बालक के इस्ट्रिक चिलन बनने का सबसे प्रम्युकारण अगर यदी है, तो बालक की उपैक्शा है। क्या होता है कि एक कोई भी बालक है वह एक समय में इस्टे चलन नहीं बन जाता उसकी एक प्रोसेस होती है उस प्रोसेस से गुजरते हुए वह इस उपेक्षा की गर्त में चला जाता है तो उसकी सुरुवात होती है उपेक्षा से तो हम देखें यहां पर उपेक्षा क्या हो यह उस बालक की उपेक्षा करना, निरादर करना, अपमान करना को भी उपेक्षा माना गया है। साधरणता बाल उपेक्षा को मनोवेग्यानिक दुर्विवार भी कहा जाता है क्योंकि यहाँ प्रोसेस मानसिक इस्तर से होकर ही गुजरती है। आम तोर पर बच्चों की सारे रिएक भावनात्मक्ट सेक्षने किया चिकिसा जरूतों को पूरा करने के लिए बच्चे की देखबाल करने बाले द्वारा विपलता के रूप में बाल उपेक्षा को परिभासित किया गया है. अब यहां पर सवाल होता है कि बालक कौन क्योंकि अलग-अलग कानुनों के अनुसार बालक की अलग-अलग परिवास आया डेफिनेशन प्रदान की गए इसमें युनाटेड नेशन कन्वेंशन ऑन चाइल्ड राइट्स 1989 की अनुसार जिससे बालक कार किया था कि अनुसार 18 अधिन्यम का व्यक्ति बच्चा है जब तक उस पर लगूप अनुन के अनुसार भव्यस्क ना माना जाए वहीं कि सोर न्याय बालक को की देखरेक वस अनक्षन अधिन्यम 2000 की अनुसार 18 वर्च से कम आयू का व्यक्ति कि सोर या बच्चा माना जाएगा वहीं पौक्सो एक जिसे बच्चों की सुरक्षा के लिए योन अपराद अधिन्यम 2012 कहा जाता है कि अनुसार 18 वर्च से कम आयू का व्यक्ति बच्चा माना जाएगा इस प्रकार अनेक अधिन्यमों के अनुसार अलग-अलग अधिन्यमों में बालोकों को डिफाइंड किया गया है जिसमें से 1993 या 1903 में 169-2012 सुईकार कियागा जिसमें इन जो बालक है उनको चार मुलिक अधिकार प्रदान किये गए थे जिसमें से प्रमुक्रूप से चार मुलिक अधिकार है पहला है जीने का अधिकार दूसरा विकास का अधिकार तीसरा सुरक्षा का अधिकार और चो सहबागीता का अधिकार जब बच्चा इन अधिकारों से वज्जित हो जाता है तो उसे हम उपेक्षित बालक मांगते हैं क्योंकि ये चार अधिकार बालक को स्वस्थ जीवन या स्वक्ष वातावरण में जीने के लिए काफी महत्पुन आवश्यक हैं इन बालकों में वेश बच्चे की सड़किय बच्चे कामकाजी बच्चे नसा करने वाले बच्चे और भीक मांगने वाले बच्चे इन बच्चों पर विशेज ध्यान देने की आवश्यक्ता है वह कैसे हम आगे देखते हैं हम लोगों ने जब इन लोगों से बच्चों से बात की या चर्चा की तो उसके दोरान उनकी कुछ समस्या है हमारे सामने निकल कर आई अब उनकी क्या क्या समस्या थी यह समस्या एक समस्या से जूड़कर दूसरी समस्या है दूसरी समस्या से जूड़कर तीसरी समस्या इस प्रकार बालोकों की लिंक जिसे लिंक होता है लिंक जूड़ती चली ग तो बालक क्या होता है अपने परिवार के साथ समयोजन ना इस्तापित करते हैं बाहर की दुनिया में जो कि उसे बहुत अच्छी लगती है उसके और देखने लगता है और वह उपेक्षा की पहली सीड़ी चड़ता है वहीं आगे हम इन बालकों की सेकेंड समस्या देखते है या उसके साथ अच्छा व्यवार नहीं किया जाता है इस प्रकार वह बालक सामाजिक समयोजन की समस्या से लिहर जाता है अगली बात आती है क्योंकि कहीं बार हमारे द्वारा देखा जाता है कि जो उपेक्षित बालक है उनका विशेश परिवेस होता है और उन परिवेस क कारण उनको क्या होता है अनिवारी वातावारण एवन परवरिस नहीं मिल पाती है और ही अनिवारी वातावरण एवन परवरिस के अभाव के कारणी बालक की समस्या का जैन्म होता है साथ में जब बालक उपेक्षित हो जाता है तो या इस्टिट चिलन जो रहते हैं जो दीजी, बच्चे होते हैं, उनके साथ, आम साधान, लोगों के दौारा, अमान भी ये अपमाँजनक बढ़ता हो किया जाता है, हम लोग आए दिन देख सकते हैं कि एन बालो को लोगों के दुवारा या तो घाली कलोज या मार पीट या गलत सब्दों का प्रियोग किया जाता है। अगली समझ से हैं इन बालों को की मित्रशंहू की गलत संगत का प्रभाव। जब बालक अपने परिवार में समयोजन स्थापित नहीं कर पाता है और जब वो बहार समाज की और देखता है तो वह क्या करता है अपने मित्र समू से जोड़ता है और अगर वह गलत मित्र समू से जोड़ जाता है तो वह उपेक्षा की दूसरी सीड़ी चड़ता है जहां प उपेक्षित या सड़की बच्चों की प्रमुक समस्या का कारण भी गरीबी होती है क्योंकि परिवार अगर गरीब है तो वालक अपने आवशक्ता की पूर्टी नहीं कर पाता इसके कारण वो क्या करता है गलत संगत में पढ़ता है गलत संगत की कारण अवेधानिक तरीकों से वह अपनी आवसक्ता की पूर्ती करने का प्रयास करता है अगला है प्रेम तता भावनात्मक संबल की कमी साधान तहाँ देखा गया है कि जो उपेक्षित बालक होते हैं या सड़की बच्चे होते हैं उनके साथ प्रेम तता भावनात्मक संबल प्रदान करने वाला बित्त साथ होती है अगला है पोशन की समस्या जैसे कि हमने हमारे दुबारा जब अवलोकन या observation किया गया तब पता लगा कि जो strict challenge होते हैं उनके खाने का कोई समय कि वह समाज के बहार जब इंटर करता है तो समाज में पहला चड़ा होता है उसका विद्याले और विद्याले में अगर उस बच्चे को हम लोग प्रेम भावना तथा बैवार सिखाते हैं तो ही वह बच्चा समाज में अच्छा आश्रन प्रस्तुत करता है परंतु हम हमारे दुवरा जो इस्टिट चिलन है उनके अध्यन में देखा गया कि बच्चे या तो बच्चों का विध्याले में नामंकन हो जाता है तो वो बीच में ही विध्याले छोड़ देते हैं जिसको हम ड्राप आउट कहते ह हैं अगला है मांसिक सोचन क्योंकि जब बच्चे सड़क पर होते हैं तो उनकी बच्चों पर अनेक लोगों की नजर होती है वे लोग उनका मांसिक सोचन करते हैं जैसे कि अगर हम बालस्रमी को की बात करें तो बालस्रमी को जो छोटा बालक होता है उससे जब काम करवाया तो उसे ध्यान नहीं रियता है कि उसको कितने गंटे काम करना है, उसे डराया धमकाया जाता है और अधिक काम की गंटे में उसे बर्क करवाया जाता है. अग्ला है, हुता है, आर्थिक सोशनौ. इन बच्चों से कहीं बार जो सडख पर लोग रहते हैं, वो इनकी पास पेशे छील लेते हैं, साथ ही साथ जो अगर इनका न्योकता है, जो इनसे काम कऱ पाता है, वहाँ भी इनको कम पेशा देता है और काम के गंटेज हो रहते हैं वो साधरन व्यक्ति से भी अधिक होते हैं अगला है सारे रिक सोसन जिसकी अंतरगत मार पीट, योन सोसन, अधि जोखम भराकारी करवाना या इनके स्वास्त के साथ खिलाड करवाना अगला है विध्याले में समावयजन की समस्या बालक परिवार से जब बाहर निकलता है और विध्याले में प्रवेश करता है और विध्याले में जब वो समावयजन स्थापित नहीं कर पाता है तो वो पुना घर पर नहीं आता है वो विध्याले का बाकी समय सडक पर या अप साल 20 नवंबर को बाल दिवस मनाया जाता है इस बाल दिवस को मनाने का प्रमक्वारण ये था कि जो बालक होते हैं या बच्चे होते हैं उनके मध्य उनके जो अधिकार है उसे संबंदित जो जानकारी उसको आधान-प्रदान तता कल्यान संबंदि कायक्रमों से उन बच्च उनको बालस्रम निशेदीवस मनाया जाता है जिसकी अंतरगत जो जहां पर बालस्रम होता है वहां पर उसे रोकने तथा बालकों को जागरू करने तथा जो न्योकता है उसे इस बारे में जानकरे दी जाती है कि जो बालस्रम आपके दोआरा करवाया जा रहा है वहां एक कान को के बुद्धों पर विशेश रूप से कारी कर रहे हैं जिसमें से UNICEF United इस्टर्ट या चिल्लन फंड उनाटेट नेशन चिल्लन फंड जिसको कहा जाता है संयुक्ति राष्ट संग जिसको उनाटेट नेशन का जाता है युनेशको अकांसा फांडेशन सलाम बालक ट्रस्ट भूमी संगठन ऐसे अनेक संगठन कारी कर रहे हैं बालोकों के मुद्धे पर इसमें एक प्रमुक संगठन ने बच्पन बचाव आंदोलन जिसकी बालोकों के मुद्धों पर काम करने के लिए एक संबल बने हुए है जो बालोकों को कहीं हजारों हजार बालोकों को पुनर्वास इस्थापित करवाने में मदद कर चुके हैं ncpcrgovernment.in का एक आगड़ा आपके समने में प्रसुत कर रहा हूं नेशनल कमिशन फॉर प्रोटेक्शन आप चाइल्ड राइट्स जिसको कहते हैं इसके अनुसर अगर हम देखे तो भारत के अंदर पांच वर्सों से नौ वर्सों के जो बालस्रमिक है उनकी कुल संक्या है अगर हम 10 से 14 आई वर्स की बात करें तो कुल जो बालस्रमिक है उनकी संक्या एक करोड़ साथ लाग पिच्छन सत्तामन लाग इक्यासी हजार छेसो सिंत्यानों बालक है एवं पचास लाग चार हजार दोसो इट्यासी बालिका है वहीं 15 से 19 आई वर्ग की अगर हम बात करें तो भारत वर्स में कुल 3 करोड 22 लाग सिंत्यानों हजार दोसो साथ बालस्रमिक है एवं उसमें से 2 करोड 9 लाग 19 हजार दोसो बारा वालक है और 1 करोड 13 लाग सित्योतर हजार 949 वालिका है इस प्रकार अगर और आल 5 वर्ष से 19 वर्ष की जो बालस्रमिकों की संक्या अगर हम भारत में देखें तो आकड़े आशरी शकित करने वाले हैं कि 4 करोड 29 लाग 23 अजा साथ 12 बालस्रमिक है भारत में ये काफी चिंता का विशाई है क्योंकि बालक का विकास इस उम्मर में होता है और इस उम्मर में हम उसको एक अलग ही दुनिया में समाहित कर देते हैं जहां पर उसका सोचन होता है। आर्थिक सोशन तर्था उसका सारेडिक सोशन इसी क्रम में बालोकों को हितों के लिए प्रमुक अधिनियम बनाये गए हैं जो कि अनेक विश्वयों पर अलग-अलग अपनी पहचान है रखते हैं इसमें सबसे पहले नंबर पर है मतिपदेश भिच्छावरत्य निवारण अ हम जिस समाज में रहते हैं वह समाज एक अलग ही दिशा में जा रहा है जहां पर हम लोग सब्सक्राइब कि नहीं देख रही हैं थोड़ा कर लीजिए और आप दो सिस्टम से जुड़े हुए हैं सायद एक से कर लीजिए किसी से एक से जुड़ा हुए अगला है इसमें मद्धिप्रदेश भिख्षावत्ति निवारण अधियम उनिश्वत्य उत्तर जो की भीक मांगना या भिख्षावत्ति करवाना एक दंडनी अब्राद है इस कानून के अंतरगत विकारियों के पुनरवास और ट्रेनिंग देकर सामान जीवन में लोटने के उपाई का प्रावधान किया गया है कानून के पालन के जिम्मेदारी सामानीक न्याएवं निशक्ति जन कल्यान विभाग की है इस अधिनियम के अंतरगत भीक मांगने पर पकड़ी जाने पर प्रारंब में पहली बार जब भीक मांगते कोई विक्ति पकड़ा जाता है तो दो साल तक की सजा एवं दूसरी बार अगर वह भीक मांगते पकड़ा जाता है तो दस साल तक की जेल यह सजा का प्रावधान है अगला मैं थोड़ा सा बीच में बोलना चाह रहा था मोहिजी मेरा सभी जुड़ेवे सहभागियों से निवेदन है कि मोहिजी संभवता दो डिवाइस से जुड़ेवे हैं तो उनका जो दूसरा डिवाइस है उसको भी अगर हम पिन कर लेंगे तो हमें स्क्रीन दिखने लगेगी और मोहिजी कॉमेंटरी करी रहे हैं तो कॉमेंटरी हमें सुनाई देगी और उनका जो दूसरा वाला नाम है आप सभी को दिखी आओगा उसको आप लोग पिन कर लीजिए साइड में जाकर करके तो आपको स्क्रीन दिखने लगेगा जी कंटीनिव करें चमा चाहता हूँ अगला है महत्पुर्ण अधिन्यम है जो कि बालोको को सिक्षा के रूप में उन्नत करने के लिए बनाये गया है निशुल्क अनिवारे बाल चिक्षा का अधिकार अधिन्यम 2009 जिसको आटी एक तबिक कहा जाता है यहां अधिन्यम संस्क्रति और शिक्षा संबने मोलिक अधि वर्च के बालक है उनको निशुल्क अनिवारे शिक्षा प्रदान की जाती है यह अधिन्यम भारत में एक अप्रिल 2010 को लागू किया गया था इस समीधान के अंतरगत 21A के अंतरगत प्रदान किया गया है अगला अधिन्यम है पाक्सो अधिन्यम 2012 जिसका पूरा नाम प्रो प्रोनोग्राफी से सरक्षन प्रदान करने के लिए लागू किया गया था यह अधिन्यम बच्चों को 18 वर्ष से क्रमायू के व्यक्ति के रूप में परिपासित करता है और बच्चे का सारीरिक भावनात्मत बोतिक और सामाचिक विकास सुनिशित करने के लिए हर चरण को ज्यादा मातु देते हुए बच्चे की सेष्ट और कल्यान का सम्मान करता है इस अधिन्यम में बालक एवं बालीकाव से संबंदित लेंगी का कोई इस्थान नहीं है जो बालक नसा करते हैं एवं नसिली वस्तुर का इस्तमाल करते हैं उसके लिए नसिली दवाव और माध अधिन्यम 2015 जो की संसोधित अधिन्यम है इस यह अधिन्यम नार्कोटिक्स ड्रक्ट एंड साइकोट्रापिक सब्स्टांसिस एक्ट 1985 का अपडेट रूप है जिसे एंडिपीएस एक्ट 1985 की धारा एककोतर की अंतरकत सरकार को नसिली दवा के आधि लोगों की पहाचान इल अधिन्यम देखरेक और सरक्षण की आउसक्ता वाले बालों को तथा विदी का उलंगन करने वाले बालों से संब्दी थे यह अधिन्यम अनात छोड़ दिये गए और सरेंडर किये गए बच्चों के घरेलू और इंटर कंट्री एडॉप्शन की व्यापक प्रक्य का प्रा अधिन्यम है बाल स्रम निशेद और विनियमन संसोदन अधिन्यम 2016 इस अधिन्यम के अंतरगत बाल बालों को से स्रम करवाने वाले व्यक्ति को 6 माह से लेकर 2 साल तक का कारवास का प्रावदान है साथ ही साथ इसके अंदरगत दंड के रोप में 20 000 से 5000 का और्थिक जुर्माना भी लगाया सकता है एफम पर एक हेमर हे और वूज परबार करता है उसमें दिखाएगा है no child labor yes to quality education अर्थाथ हम लोगों को बालोकों को सिख्छा से जोडने का मात्मन कदम उठाना पड़ेगा तभी यह उपेक्षित या इस्टे चिलन की समस्या खत्म होगी अब सवाल उठता है कि इतने सारे अधिनियम और इतनी सारी संस्था काम कर रहे हैं उसके बाद भी आये दिन हम लोग इस्टे चिलन या नसा करने वाले बालक या भिक्चुक या बाल स्रमिक आये दिन देख सकते हैं तो हम लोग और हमारे जहन में ये बात आए कि वास्तों में ग्रासरूट लेवल पर या जमीनी इस तरब पर क्यों हम पता कर है कि वास्तों में बालों को कि क्या समस्या है जिसके करण ये बाल बालक उपेचित या इस्टिट चिलन बनते हैं तो हमारे द्वारा उच्छेन नगर में एक अध्यन किया गया है जिसमें प्रियास किया गया है कि ये जो इस्टिट चिलन्स है या उपेचित बालक है इनके हाट स्पोर्ट को हम लोग डेवलप करें इसका प्रमुक यहां पर सो करने का प्रमुक रिजन यह है कि हम जहां पर भी निवास करते हैं चाहे वो कोई भी इस्थान उचेन के पेग्जा महां पर हम लोगों को इस विशाई को लेकर एक हम भी अनुसंदान कर सकते हो और हाट स् सब्सक्राइब करने का हमारा क्या रिजन या क्या कारण था कई बार कहते हैं कि जो इस्टेट चलन होते हैं उनका प्रमुक कारण यह होता है कि वास्तों में बालोगों के परिज़न यह होता है परिवार का छोटा होना है यह बालोगों को कि परिवार संयोक्ति परिवार का प्रेक होना है तो हम ने यह कुशन महाँ पर कर गहें तो इस अधियम में पता लगा कि 89.4 प्रतीसद बच्चे जो थे उनके परिवार का शुरूप एकल था इससे सिद्ध होता है कि जो परिव चोटे हैं अधिकांस था उनके ही बच्चे उपेक्षित की स्रेडी में जा रहे हैं इसका प्रमुकारण ये है कि माता-पीता क्या होते हैं अपने उधर पोशन करने के लिए जो रोजगार मिसलग नहों जाते हैं इसके कारण बच्चों पर प्रॉपर या एक डंग से ध्यान है कि जो अधिकांस था बच्चे हैं वालिकाओ के अपेक्षा तीन गुना बालक थे जो कि इस्टेट चिलन या बाल उपेक्षा का सिखार थे अब बात आती है कि परिवार का क्या मुख्य व्यवसाई जो बालक इस्टेट चिलन है उसमें यहां पर हम लोग देख सकते हैं कि 64.4% उत्तरदाता ऐसे हैं जिनके परिवार का मुख्य व्यवसाई मजदूरी है अर्थात माता पीता जब मजदूरी करने चले जाते हैं तो बालक क्या करता है अपने मित्रों के साथ में या अन्य किसी व्यक्ति या साती के साथ में वहां सड़क पर खुमने निकल जाता है और अपनी आवशक्ता की पूर्ति करने के लिए या तो विच्छावरति करता है या अन्य किसी प्रकार की क्रम में वहां जूर जाता है हमने देखा कि क्यों उजेन में आये दिन इतने सारे बालक उपेचित या इस्टित चिलन के रूप में दिखते हैं तो कि हवास्ता में इस्तान पहले देखे थे और स्पोर्ट डेवलप किये थे कि वहीं पर उन लोगों का निवास है तो आश्र कर देने वाली बात हमारे सा सकते हैं कि लगबख 25 प्रतिसत उत्तर डाता ऐसे थे जो मौर्निंग में सुभा उजेन आ जाते हैं और दीन भर यहां रहते हैं या चाहे वो बाल स्रमिक हो चाहे बाल बिच्चुक हो या नसा करने वाले बालक हो उन में से प्रमुग गाउं थे नीनोरा, कंदारिया, पार गुए is wrath. तो हमने वालकों के चीश्या प्रतिसत बच्चे वद्द्ध्धा नहीं जाते हैं इस्से शिद्ध होता है कि वपेशित होने का सबसे प्रमु कारण यह है कि बालक विद्याले में इंगेज नहीं है बालक विद्याले से जुड़ा हुआ नहीं है क्योंकि जो बालक विद्याले में इंगेज है वो दिन का चार से पांस गंटे विद्याले में रहकर विताता है और बाकी का समय परिवार में मत दे पाता ह अगे हम देखते हैं विद्याले का प्रकार जो बच्चे 41.1% विद्याले जाते तो उसमें से 36.1% जो बालक है या बालिका है वो सास की विद्याले में जाते हैं अब सास्की विद्धायली में जाने का से उनका आगे ज़ो हम बताएंगे कि वह बच्छे विद्धायले में जाते ही नहीं है शास की विद्धायली की एक विद्धायली की साथ में मिलक एक आङरने करना चाहिए कि बालों को इस प्रकार का structure अब यहां पर हम देखते हैं तो जो पीसे हमने यहां पर देखा था कि अठाउन दसम्लों नो प्रतिसत बच्चे वे थे जो कि ड्राप आउट थे मतलब कि जिनका नावांकन विद्ध्याले में हुआ था परन्तु वो किसी ना किसी कारण से विद्ध्याले उन्होंने जाना छोड़ते हैं जो कि काफी चिंता का विशह है और इस्ट्रिट चेलन बनने का सबसे प्रमु कारण भी यह है यहां पर हम देख सकते हैं लगबग आधा प्रतिसत जो कि 51.7 प्रतिसत बच्चे हैं वो ड्राप आउट हैं मतलब उपेचित होने का सबसे बड़ा कारण में से अगर हमका हैं तो ड्राप आउट विद्ध्याले जाना छोड़ना है यह ड्राप आउट होना भी है आगे हम बात करें तो देखते हैं कि बालक क्या है कौन सी कक्षा में से उसने ड्राप आउट हुआ है कौन सी कक्षा से उसने विद्ध्याले जाना चोड़ा तो यहाँ पर 17.6 प्रतिशत बालक ऐसे थे जिन्होंने प्राथ्मिक पहली से पांचवी कप्छा के मद्धी उन्होंने विध्याले जाना चोड़ दिया और 11.7 प्रतिशत विध्यार्ट उन्हें छट्टी से आँठी कप्छा के मद्धी छोड़ा अगर हम इन कोशिश करना चाहिए कि जब बच्चे का इंडॉल्मेंट हो विध्याले में तो उसको जादा से जाता इंगेज किया जाए और उसको सिच्चा का मातों बताया जाए आगे हम देखते हैं विध्याले छोड़ने का कारण हमारे मन में जिग्यास होई कि इतने सारे बच्चे हैं राप ओट हो रहे है तो थी इसका करण क्या है तो पता लगा कि 20.6% जो बच्चे हैं उनका विध्याले में मन ही नहीं लगता है क्योंकि उनके जो Dentri वर भूंते वह भी इक जात लेश्चा हो जाना है वहीं 12 दसमी दो दो पृतिसाद बच्चों का जेसी कि पडं और अर्तिक कमी की कारण या धन के रूप में पिछटा होने के करण। प्रतिसत बच्चे ही चाइड लाइन के बारे में बिल्कुल जानकारी थी कि अगे हम बात करें जो बालक इस्ट चिलन होते हैं वो नसे की प्रवती में भी सनलिप्त होते हैं और नसा करने की आदत के बारे में हमने जब बालक को इसे जानने का प्रियास किया तो पता लगा कि लगभग आधे लोग जो आधे बच्चे थे 43.9% बच्चे नसा करते थे ये कापी चिंता का विशए हैं क्योंकि जब इस्ट चिलन हुआ बालक और बहर गुमने लगा और मित्र समु के संगत में आया तो उसने क्या क्या सबसे पहले वह नसा करने की लद्ध में लग गया अब जब बालक को नसा करने के आदत परजा आती हो नसा करने के लिए उसक उपिक्षिता की गर्त में वह चला जाता है। आगे हमने प्रयास किया कि बालक जो नसा करते हैं। आगे हमने प्रयास की बालक जो नसा करते हैं। वैइतनर का सेवन करने वाले जो वाईटनर होता है है उसको कपडब में डालते हैं और उसको सुंगते हैं अपने अली के द्वारा शांस के द्वारा उन बालोकों की संख्या 6 baja 3 प्रतिशत्यी आता है其實 होता है कि बालोक के द्वारा ये सभी कर Top किया जा रहा है अब बात आती है कि वास्तों में ये बच्चा नसा करना कहां से सीखें तो 32.9 प्रदिशत बच्चे ऐसे थे जो दूसरों को देखकर सीखें मतलब कि वो मोटिवेट हुए कि अगर हम ये सामने वाला बैक्ति कर रहा है तो हम भी एक बड़ ट्राइ करके देख हम भी कोशिस करके देखते हैं कि नसेखा टेस्ट कैसा होता है तो ऐसे बच्चों की संक्या 32.9 थी वहीं जो मीत्र समू से नसा करना सीखें ये चिंता का विशा है कि मीत्र समू के माध्यम से 60.8 प्रतिसत बच्चे नसा करना सीखें अथा हम कह सकते हैं कि जो बालक के मित्र समु पर विशेज ध्यान दियान का मित्र समु अच्छा हो और यहां पर 11.3 अगर हम यहां पर देखें 11.3 तरता परिवार से नसा करना से कहें कई बार क्या होता है कि बालकों के मातापिता उनसे कहते हैं कि जाओ तुम यह वाला नसा यह नसे के रूप में जो समगरी होते इस इसका करन भी नसा करने बच्चा सीख जाते हैं आगे हम बात करते हैं जो वाल स्रमिक हैं जो किसी ना किसी प्रकार के श्रम में सल्लिप्त हैं तो हमने देखा कि 30% बच्चे घरेलू प्रकार के स्रम में सल्लिप्त थे घरेलू प्रकार के स्रम मतलब किसी के यहां जाड़ू पोचा करना या कार साप करना चोकी दारी करना इस प्रकार के कार में घ्रहेलु कार में बालक या बालिकाय 열il अद्ध, अध्रसंब है कि जो सबसे ज़्यादा भाल स्रमिक थे, वो घ्रहेलु श्रम एवं दुकानों पर काम करने माले श्रम, कि अंतरगत आते थे अब हम बात करते हैं कि आवासों में बालक जो कारी करता उसे कितने घंटे कारी करवाया जाता है तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि 7-9 घंटे कारी करवाने वाले बालुकों की संक्या सबसे अधिक थी अगर इन दोनों आकोड़ों को अगर हम जोड़ दें तो लगभग 67.4 या 6% बच्चे इसे थे जो कि 10 से लेकर 12 घंटे कारे करते थे जो कि काफी चिंता का विसाई है क्योंकि बालक की उम्र इतनी नहीं होती है इतनी वो इतना capable नहीं होता है कि उससे इतने काम की घंटे काम करवाया जाए क्योंकि वो थक जाता है और थक जाता है तो जो न्योकता होता उसके द्वारा उसको मारा पीटा जाता है और गाली गलोज की जाती है और उससे जबरदस्तिकारी करवाया जाता है यहाँ एक प्रमु कारण है ब क्योंकि वह सूरमिक की संख्या तादत बढ़ती क्योंकि न्योकता ये से लोगों को यहादा पसंद करता है क्योंकि वह ज्यादा घंटे काम करता है साथ इसाथ उनको कम पीशा देना पड़ता है आगे जो बालक भिक्षावत्ती करते हैं उनके बारे में हमने यहां पर एक टेबल के मार्द्यम से आंक्रे प्रस्तूत की हैं इसमें पता लगाया गया कि क्या वास्तों में भिक्षावत्ती करने वाले जो भीक मांगने वाले बच्चे हैं जो भिकारी बच्चे हैं वो क्या प्रती दिन भिक्षावत्ती करते हैं तो उसमें से 70.5% बच्चे ऐसे थे जो प्रती दिन किशी ना किशी प्रकार की भिक्षावत्ती के कारी में सनलिप्त थे ग1000 वाहीं 200,13 बाल वार इसाफ़ी ग्रुप से जीसे कि शुक्रवार को सुनी बाहर को सनी मंदिर के सामने चले जाना ध कमानी है स सम्बाहर को महकाल केसामने इस प्रकार से वालग сем वीच्छारवति करतें। अगर हम 8-12% बालकों की या विच्छारवती करने वाले बच्चों की बात करें, तो तियारों या परवों पर वो विच्छारवती करते हैं, जो हम इसकी बात करें तो यह धार्मिक नगरी है और लोग क्या करते हैं, धार्मिक भावना से प्रेध होकर यहां आते हैं और दया क की भावना से दान-धर्म करते हैं इसके कारण क्या होता है कि माधा-पिता बच्चों को भेज देते हैं वहाँ पर कि जाओ तुम इस इस इस्तान पर जाना लोग आएंगे और तुमको विक्षावरत्ति के रूप में दान-धर्म के रूप में पेशा देंगे तो यहां पर हम हमारी जो धार्मिक भावना वसक वह भी यहां पर एक विच्चुप को जन्म देने के लिए जिम्मेदार है विक्षावरत्ति का प्रकार पर अगर हम बात करें तो हमने यहां पर एक तर्म यूज किया चद्म विक्षावरत्ति होती जिसमें बालक एक छूपा हुआ प्रकार किसी सामगरी के बदले जिसे एसे बच्चे हम लोगों को आयतिन पर मिल जाते हैं जो शत्म विक्षावरत्ति करते हैं यहां पर हम लोग देखेंगे करने के लिए अगला है उनतीस दशमें लोग 5% बच्चे घर वालों द्वारत्ति करने जाते हैं कि जा विक्षावरत्ति करने जाओ इसे जो परशाअ प्राप्त होगा उससे हम लोग हमारे घर के लिए खाने के सामान लाएंगे जो आवशेक सामगरी है वो लाएंगे पो 9 करता है कि जो परिवार विक्षावर्ति करता है उनके ही बालक वहाँपर विक्षावर्ति करने के लिए गुंते हैं. यह पर हमने समय जानने का प्रयाष कि कितने घंटे वह विक्षावत्टी करते हैं, तो अदिकान से सब्सक्रा आपकों करते हैं, और विक्षावत्ची से पेसा प्राप्त होता, उसमेने नशा करते हैं, या अन्य किसी सामगरी को इंजोई करने में या मित्रों के साथ में वो भूते फिरते हैं और खर्च कर देते हैं अब कहीं बार हम लोग देखते हैं कि परिवार का विगटन भी बालक को इस्टीट चिलन या उपेचित बालक होने के लिए निर्भर करता है तो यहां पर हमारे द्वारा अध्यन में पता चला कि 14.4 प्रतिसत उत्तरदाता के परिवार का सुरुप विगटीट था मतलब उस विगटीट मतलब परिवार में या तो माता-पिता साथ नहीं रहते या तो माता की मृत्थी हो गए या पिता की मृत्थी हो गए या माता-प देखा जाता है कि जिन बच्चों के माता पिता पड़े लिखे हैं उनके बच्चे इस्टी चिलन नहीं होते हैं या वो बच्चे उपेक्षित नहीं होते हैं वास्तों में यह बात सही है क्योंकि यहां पर हम लोग देख सकते हैं कि 43.4 प्रतिसक जो बच्चे उनके पिता की स करने के लिए कंथा सब्सक्राइब करने के लिए किस अगे हम देखेंगे कि अधा की सेटी तो पता की सेटी तो सेकिस्टे oni — कि अगे हम देखेंगे कि आधार पर भी हम यहां देखें तो माता की स्थेशन के स्थेवी बालक की उपेक्षा का प्रमू कारण है अब इस अध्यन के आधार पर हमने एतने सारे जो आँखड़े देखें उसके आधार पर हम लोग विभी ने प्रकार के सुझाव प्रसुत कर सकते हैं कहा जाता है कि बालत की पहली जो सीखने की सीडी होती हो परिवार होता है यसलिए हमने परिवार को ले कर prac सुझाव प्रस्तुत के हैं तो इसमें अध्यन में देखा गया है कि अधिकांद बालों के परिवार का सुरुख एकल परिवार है जिसके कारण माता-पिता व्यस्तता के कारण बच्चों पर उच्छी धंग से ध्यान नहीं दे पाते हैं माता-पिता K concept का बज्चों के साथ भावनातसमें संब्ण संब्भिस्त वांद क리ं बच्चों की अच्छी परवरिश करने की ओर ध्यान देखर इसा कर बातापिता असमर्थ हैं कई बार क्या होता है बावनात्मक अनुकुलन वातावरण में अपना विकास कर सके एवं एक सपल इंसान मन सके शाथ ही साथ माता पिता को चाहिए कि बच्चे की सही गलत ब्यवार पर विशेज ध्यान दे एवं बच्चों को अच्छे अच्रण ग्रहंड करने की सिक्षा दे जिसे परिवार में अच्छा अच्रण परसूत करने शीक्ट बच्चों को इस प्रकार की सीख दे जाए कि वह समाज में आदर्स परसुत करें जो समाज में जो आदर्स हैं उसको ग्रहण करें जिसे की बालक आगे बढ़ सके अगला ही माता-पिता को चाहिए कि बालक का विद्यालाय में नामंक न कर उसे शिक्षा के महत्वों को समझाए. अधिक तर हमने जिन बालकों से बात की जिनका विद्यालाय में नामंक नहीं था, व hm परिवार तो जिम्मेदार थे ही थे, साथ में हमारी कुछ नियम एसे हैं जिसके मात के द्वारा बालक नामंकित नहीं हो पाता है क्योंकि अधिकांस बालक के माता-पिताओं का या तो आधरकार नहीं बनाता है या बालकों का आधरकार नहीं बनाता जिसके करण बालकों को विधले में नामंकन देने से मना कर दिय अगला है मातर पिता के महात्यों को समझाना चाहिए जिससे कि अधिक से आधिक बच्चे से जूट सके विद्धाले में आमनकीत हो सके कई बार देखा जाता है विगटीत होते कि परिवार के कारण भी उप्रिक्षित बच्चों का जेनम होता है मात पिता लड़ाई की कारण अलग-अलग हो जाते हैं और उसका हरजाना की कांशलिंग करके उनको साथ में रहने की इतायत दी जानी चाहिए जिससे की बालक का सही डंग से पालन कोशन हो सके इस अध्यन में अधिकांसता देखा गया कि 7 वर्ष से 17 वर्ष के बच्चे जो है वो अपने इच्छा की पूर्ती के लिए कोई भी कारे करने के लिए तयार हो जाते हैं चाहिए वो अनेती कारे क्यों ना हो अभी भावकों को चाहिए कि बच्चों को अच्छे मित्रे बनाने की सहला दे उनकों विसेज ध्यान दे अगला है वेशे तो लड़कों और कर विशेज ध्यान देने की जरूरत है। जिस प्रकार, हमारे कल्चर है वालिकाओ को नियमों में मानद के रखा जाता हूँ और बालोकों को किसी प्रकार के छूट दी जाती है कि आप सोतंद रहे हैं और बालिकाए घर में किसी नियमों में बन दी रहती उसी प्रकार, हम लोगों को लड़कों को भी विशेश रूप से नियमों में बांधने की जरूरत है, उनको शिक्षा से जोड़ने की जरूरत है, साथ उसाथ उनको अच्छा आच्रने वेवार देने की जरूरत है, उनको अच्छे संस्कार देने की जरूरत है, अगला है सरकारी हैं, गेर सरका को समाप्त करने के लिए प्रतिबद्धता के साथ रूप रेखा बनाकर कारे करना चाहिए, शाती साथ साथ चाइल लाइन और स्रम विबाप को साथ में मिलकर बाल स्रमिक, बाल बीख्चुक एवं नसा करने वाले बच्चों के लिए एक अलग टास्क टीम का गठन करना चाहिए, जिससे कि इस प्रकार की उप्रिक्षा पर विशेश रूप से ध्यान दिया जा सके। नसा मुक्त केंद्र को चाहिए कि सारोजन की स्थानों पर नसा मुक्त उपलब्द होने वाले स्थानों पर 18 बड़सों से कम आयू के बच्चों को नसे की समगरी नह देने की समझाई से एम नोटिस लगाये जाएं। अगला है अवलोकन में पाया गया कि माकाल मंदिर के पिछे वाले सिम अधिक मात्रा में बच्चों दुवारा वाहिटनर का उप्योग नसे की रुप में क्या जाता है। वाहिटनर पर पतिबंद होने के बावजुद बालोगों की बड़ी संक्या में आसानी से यह दुकानदार उप्लब्द करवा देते हैं। ऐसे दुकानों को चिनित करने समझाईज दी जानी चाहिए। साथी साथ समझाईज के बावजुद अगर दुकानदा ना माने तो ऐसे दुकानदारों को गिलाप कानूनी करवा ही की जानी चाहिए। में हम लोगों ने जब इन बालों को से बात करने की कोशिश की तो यह भाग गये थे और हम लोगों ने उचित नहीं समझाये इनके पीछे भागना क्योंकि अगर बच्छा भागता है तो उसके साथ इन बच्चों से हमने बात नहीं की परन्तु ऑब्जर्वेशन की माध्यम से अम लोगों ने इनके आंकड़े प्राप्ट करने की कोशिश की रिपकान्स बच्चों को बालोगों के हीत के लिए कारीरत किसी भी कारीकर में यह संस्थान की जानकारी नहीं है साथ में सास्की एवं निजी विध्यालों में ऐसा वातावन तेयार करना चाहिए जिससे कि बालक रूची पूर्वक विध्याले में जाने के लिए प्रेडित हो, जिससे कि क्या होगा, अगर बालक की रूची विध्याले जाने में बढ़ेगी तो ड्राप आउट रेट कम होगा, तो बालक जो सड़क पर घूम रहे हैं वो अधिकान समय अपना कहां पर बित जाएंगे, तो यहां पर जो उपेचित इस रेन में बालक को भी संक्या बढ़ रहे हैं वो अपने आपी धिरे-धिरे कम होती चली जाएगी, अगला है जो बालकों में सिक्षण के दोरान बालकों के हितों को ध्यान में रख कर विशे सत्र का योजन करवाया जाना चाहिए जिसके की बालकों में जागरूकता का विकास हो सके एवं स्वयम निन्नाई लेने में सक्षम बन सके उनके लिए कौन सा आचनी विशारी है अभियोजन से संबंदित कुछ मैंने सुझाओ यहां पर पस्तूत किये हैं अधिकांस बालक अपने हितों एवं अधिकारों को नह सब्सक्राइब करने के लिए कारिक्रम एवं रूप रेखा का निर्मान कर बच्चों तक जागरूपता पहुंचाए साथ इसाथ शिक्षा के अधिकार अधिन्यम 2009 में प्रत्यक बालोकों को शिक्षा का अधिकार तो प्रदान कर दिया गया कि 6 वर्षु से 12 वर्षु तक क आयो बच्चों को अनिवर शिक्त्षा प्रदान की जाती है प्रंतु वहां पर ड्रापाउट होते बच्चों के लिए किसी प्रकार का कोई कि वेवस्ता नहीं की गए क्योंकि बालोगों को हम नामंकित्तों करवा देते हैं प्रंतु ड्राप आउट होते बच्चों की प्रमुक समस्चा है कि वो विध्याले में बने रहें कि अन्य सुजाओं भी हमने प्रस्तूत किये हैं जिसमें से अधिकांसता बच्चे केवल प्रात्मी इससर तक सिख्छा प्राप्त कर पाए हैं परिवारें विध्याले को चाहिए कि बालक कम से कम हार सेकेंडरी तता विध्याले में विध्यार्ती की रूप में बना रहें जि लास्ट पॉइंट है अधियन में पाया गाए कि अधिकांस बाल विव्चुक वे बच्चे थे जिनके परिवार में पहले से कोई सर्देश से बिच्छावत्ती करता है अधा ऐसे लोगों के लिए कठोर कदम उठाए जाने के आउशकता है क्योंकि बालक के सामने जिसा वे विषए रखने का उसर दिया और आप सभी का बहुत धनिवाद क्योंकि आपने अपना अमुली समय निकाल कर इस विषए को समझने का प्रियास किया गया धनिवाद सर बहुत बहुत धनिवाद मोहिं जी और एक अध्यता के रूप में आपने जिस विवस्था के साथ ये प परशन निरंतर खड़े रहते हैं बाल कल्यान समीती का काम करते समय या चाइड लाइन का काम करते समय कि जिन बच्चों के बीच में हम लोग काम कर रहे हैं उन बच्चों का हम लोग निदान क्या करें बास्तों में हम लोगों का जो काम है वो उप्चारात्मक कामी है और उ अधिकारों के जागराण और संदक्षन के शेतर में और आपने जो सुझाव कोट किया है मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ चाइल्ड कंजर्वेशन फांडेशन की ओर से और चाइल्ड कंजर्वेशन फांडेशन ही नहीं तो यहां पर उपस्तित समस्त बाल कल्यान समिती और चाइल्ड लाइन की जो हमारी आइजेंसियां हैं और विशेश किशोर्पुली सिकाई की जो सदस्य हैं उन सभी की ओर से कि निश्टिती इन सुधावों पर हम लोग अमोल करने का प्रयास करेंगे और जो अध्यन आपने इतनी सार गर्भी तुरूप से तयार किया है उ तो हम सभी के लिए आगे के समय मारदर्शक सिद्ध होंगे आज के इस कारेकरम में हम लोगों के बीच में पूरा समय बने रहे हैं चाइल्ड गंजर्वेशन फाउंडेशन के सची हूँ श्री करपाशंकर चोबे जी डॉक्टर करपाशंकर चोबे जी तो वे आभार के लिए मैं निवेदन करूंगा हमारी मीडिया सेल की प्रमुख कारेकरता जाबुआ पाल कल्यान समीती के अध्यक्षा श्रीमती निवीदिता सक्सेना जी से कि करपाशंकर चोबे जी के विशेपरवरतन के पश्चात निवेदिता दिदी जो है वो आभार प्रदर्शन का जिम्मा समाले श्री करपाशंकर जी चोबे दन्यवाद लोकेंद्र जी इतने अच्छे तरीके से इतने एक व्यापक विशाय को रखना अपने आप में एक बेहद ही कलात्मक कारे है जो आपने किया है जो बच्चे प्यक्षित हैं जो स्ट्रीट चिल्ड्रेन हैं उनकी समस समसिया जो है एक विक्राल समस्या इस समाज के लिए कि जरूरत की सड़क बनाने को हम अपने सपनों का डामर भीछाते हैं यह इन बच्चों के बारे में सोचते नहीं हैं हम लोग कि इनके भी कोई सपने हैं जिनको जीने का अधिकार उनको है हमारा दाईत तो है समाज का द जिसकी वज़े से यह सारी समच्या की जड़ कह सकते है यह एक मूल कह सकते हैं यहं और भी बहुत सारे कारण है लेकिन इसमें गरीबी को हम प्रमुखता से कह सकते हैं आज है इसक्रइक ऐसी चीजा है जिसकी वज़े से स्ट्रीट चिल्डरन रहते हैं जो अपने अधिकारों के प्रति जागरुप नहीं हो पाते हैं और अंत में हम देखें तो समाज में हराश्ट निर्माण में अपना रियोगदान नहीं दे पाते हैं तो विसर बहुत अच्छे तरीके से रखा अनिश्ची तरूप से आपका अ और जिस समग्रता के साथ अपने अध्यन किया है वह संसनी है और लोकेंट जी ने अच्छे वक्ताओं के साथ-साथ विसर कोई बहुत अच्छे से समाला है तो मेरी तरफ से इतना ही है कि हम लोगों को थोड़ा इस मामले में कासकर बाल करनें समीतियों को जागरुप के तो हम एक उसके पुनरवास की एक पुरी योजना पर काम करें सिर्फ यह न देखें कि इसको हमने अपने परिवार में सौंप दिया या उसको कि थोड़ा सा एक तातकालिक लाग दे करके उस बच्चे का भविश्च्च बना लिया हमें एक पुरी समगर योजना पर एक एक ल 接 with a care plan उस बच्चे का बनाए चाइल Diated Line के माधियन से और लाँटर्म के Aim pan li Bob what home and so far ऌए च्छे महेने साल बहरे दो साल पांच साल का अवनार को करें उसको फॉलो अप करें समित्तियोंका का और cop always स्भिताइब मां बहुत अच्छा भी है उम्मीद करते हैं कि हम में में बालिकाओं की पुरान को और अच्छे से निखा करेंगे और इन बच्चीयों की सुरक्षा की जिम्मेदारी भी हम समालेंगे इससे कोई भी बच्चा अगर सड़क पर निकलता है तो अपने आपको असुरक्षित ना महसूश करें धन्यवाद बहुत बहुत निवीता दीदी आपकी तरह अधर निवीता दीदी जी जी बहु आपका में बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ आपने हमारे मतब सभी हम सभी लोगों को जो हम बाल संडरक्षन से जुड़े हुए लोग है हम सभी को आपने बाल अधिकार और बाल बिक्षावरती बाल श्रम इन से रिलैटेट काफी सारी तमस्याओं को से अवगत कराया और उनके समाधान के बारे में भी बताया कि शोर ने आदी नियम से रिलेटेट कई सारी बाते आपने हमको बताई हम कोशिश करेंगे सभी लोग इससे ज़्यादा एक जुनून और जजबे के साथ कारे करते हुए बाल संद्रक्षन के शेत्र में कारे कर सके और आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपने हमारी हमें इतना समय दिया और हमारे CCA Foundation के अध्यक्ष रागे रागवेंद्री जी भाई साब जिन्नोंने की हमें इतना अच्छा प्लैटफॉर्म दिया और क्रपाशंकर जी भाई साब जो लगातार हमारे साथ सुत्रधार के रूप में अभी CCA Foundation के ओर से बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ कर सकते हैं